सागर सागर राहतगढ़ से हमारे संवाददाता सलमान कुरैशी की रिपोर्ट। राहतगढ़ नगर में वार्ड क्रमांक 10 में चला चाकू, पूर्व पार्षद का बेटा हुआ घायल। पुलिस ने किया मामला दर्ज, आरोपियों की तलाश जारी। सागर जिले की राहतगढ़ थाना क्षेत्र में एक चाकूबाजी का मामला सामने आया, जिसमें वार्ड क्रमांक 10 के पूर्व पार्षद का बेटा घायल हो गया, जिसे इलाज के लिए जिला चिकित्सालय सागर रेफर किया गया। मामला है राहतगढ़ थाना क्षेत्र वार्ड क्रमांक 10 का, जहां पर वार्ड मेंबर का बेटा अरबाज अपनी फुप्पी के यहां जा रहा था, तभी रास्ते में नाजिम अपने दोस्त आजम के साथ आया और अरबाज को गाली देने लगा। अरबाज ने गाली देने से मना किया, उसके बाद नाजिम ने अरबाज पर चाकू से हमला कर दिया। तुरंत घायलों को अस्पताल लाया गया, जहां प्राथमिक इलाज के बाद अरबाज को जिला चिकित्सालय सागर रेफर कर दिया गया।
डिप्टी कर जान से मारने की धमकी देने लगा। तभी नाजिम के भाई आजिम शाह ने आकर इसे पकड़ लिया व नाजिम ने चाकू निकालकर पीठ में मार दी। रिपोर्ट पर मारपीट का अपराध दर्ज किया गया। अरबाज को अस्पताल सागर भेजा गया, जहां।
सागर से हमारे संवाददाता अनिल वर्मा की रिपोर्ट। सागर केंद्रीय जेल में दो आरोपियों के साथ की गई बेरहमी से पिटाई। सागर के केंद्रीय जेल में बंद आकाश खटीक जो आर्म्स एक्ट के तहत है, तो दूसरा आकाश रैकबार आगजनी के मामले में 14 तारीख से केंद्रीय जेल में बंद है। इनके परिजनों ने आरोप है कि जेलर नागेंद्र चौधरी के इशारे पर इन दोनों को बेरहमी से पीटा गया। इन कैदियों को परिजनों का कहना है कि शनिवार से हम लोगों से मिलने नहीं दिया जा रहा था और ना ही किसी तरह की बात बताई जा रही थी। इन कैदियों ने अपने अपने वकीलों के माध्यम से इन कैदियों से मिलने की कोशिश की, पर वकीलों को भी इन दोनों को नहीं मिलवाया गया। इन कारण इन कैदियों को कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। कोर्ट की गुहार पर इनको अदालत लाया गया, जहां उनके बाद चिकित्सक परीक्षण के लिए जिला मेडिकल कॉलेज भेजा गया। सागर से हमारे संवाददाता साफ देखा जा रहा है कि दोनों कैदियों के साथ किस तरह से बेरहमी के साथ पिटा गया है। जेल में च, चलने लगा है रुपया। रुपया माफिया की पूर्ति न कर पाने से जेलर नागेंद्र चौधरी के इशारे पर जेल में लंबरदार के द्वारा किसी प्रकार इन कैदियों के साथ मारपीट की गई। सागर केंद्रीय जेल में यह शायद पहला मामला नहीं है। अक्सर यहां पर पदस्थ जेलर नागेंद्र चौधरी पर कई बार उंगलियां उठती रही हैं, लेकिन उनके ऊपर।
मेरे पक्षकार ने मुझे बताया है कि उसके साथ जेल में कुछ लोगों ने मारपीट की है। तो मैंने उसके संबंध में माननीय न्यायालय सीजीएम कोर्ट में आवेदन दिया था कि मेरे आरोपी को बुलवाकर उसका जो है संज्ञान लिया जाए और उसका मेडिकल करा के और उस पर कार्रवाई की जाए।
रायसेन बम्होरी से हमारे संवाददाता तारकेश्वर शर्मा की रिपोर्ट। शांति कमेटी की बैठक। सिलवानी तहसील के बम्होरी थाना प्रांगण में आगामी त्योहारों को लेकर शांति समिति की बैठक आयोजित की गई। बम्होरी थाना प्रांगण में महाशिवरात्रि को लेकर SDM Anil Jain, SDOP PN Goyal, Bamhori नायब तहसीलदार सुनील शर्मा, बम्होरी थाना प्रभारी रामेश्वर पांडे ने सभी नागरिकों को संबोधित करते हुए कहा, नगर में शांति व्यवस्था एवं भाईचारे के साथ महाशिवरात्रि का पर्व शांतिपूर्वक मनाएँ। बम्होरी कस्बे के गणमान्य नागरिकों ने प्रशासन से कहा कि भगवान भोलेनाथ का एक ऐसा स्थायी निवास स्थापित किया जाए ताकि भगवान भोलेनाथ को इधर से उधर करने की जरूरत ही ना पड़े। इस बैठक में सभी गणमान्य नागरिकों के अलावा सभी पक्ष के लोग मौजूद थे। बम्होरी से हमारे संवाददाता तारकिशोर शर्मा की रिपोर्ट। चिचोली से हमारे संवाददाता सुरेंद्र बाबनी की रिपोर्ट। केंद्रीय मंत्री शाहनवाज हुसैन का भाजपाइयों ने किया जोरदार स्वागत। हरदा से बैतूल जाते समय भाजपा केंद्रीय मंत्री राष्ट्रीय प्रवक्ता शहनाज हुसैन और हरदा विधायक कमल पटेल हरदा से बैतूल आते समय चिचोली जय स्तंभ चौक पर रुके, जहाँ पर भाजपा कार्यकर्ताओं ने फूल माला पहनाकर जोरदार स्वागत किया। वहीं सदन आरी के फार्म हाउस पर पहुंचकर चिचोली क्षेत्र के भाजपा के सक्रिय कार्यकर्ताओं ने मुलाकात की और बैतूल जिले के इकतीस साल पुराना नाता है। जब भी आरिफ बेग जी सांसद रहे थे तब बैतूल जिले के भ्रमण।